जय हिंद योद्धास। आज SPI सीरीज का CHEMISTRY का टॉपिक है PERIODIC TABLE। ये जो आप टेबल देख रहे हो, जो जिसमें वो 100 प्लस एलिमेंट्स हैं, ये टेबल कैसे बनी, कैसे इसकी शुरुआत हुई? देखो, एलिमेंट्स एक पहले ज़माने में एलिमेंट्स बहुत सारे डिस्कवर हो रहे थे, बट वो अच्छे से अरेंज नहीं थे। अगर एलिमेंट्स अच्छे से टेबल में अरेंज नहीं होंगे तो हम उनकी स्टडी नहीं कर पाएंगे, करेक्ट? तो एलिमेंट्स की स्टडी अच्छे से हो जाए उसके लिए टेबल की ज़रूरत थी। तो ये कैसे, ये, ये जो टेबल है इसको बोलते हैं मॉडर्न PERIODIC TABLE। ये तो आज का टेबल है, कैसे बना वही हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले कोशिश की एक साइंटिस्ट ने, उसका नाम था डॉबनर, तो उसी के थ्योरी बनी डॉबनर ट्रायड। इसने क्या किया, इसने देखा कि जिन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी मैच होती है उसने उनको एक ग्रुप में रखा, जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इनकी प्रॉपर्टी लगभग आपस में मैच होती है, जैसे कि तीनों रिएक्टिव है। तो इसने तीनों को एक ग्रुप में रखा, ट्रायड बनाया इसने, ट्रायड, तीन एलिमेंट्स का ट्रायड, इसलिए इसको ट्रायड कहते हैं। तो इसने क्या देखा, बीच वाले का जो मास है, ठीक है, वो मास बाकी दोनों का अरिथमेटिक मीन है, करेक्ट। जैसे आप देखो सोडियम का मास 23 कैसे आएगा, अरिथमेटिक, अरिथमेटिक मीन निकालो। पोटेशियम का मास कितना है 39, लिथियम का मास कितना है 6.9, मतलब 7 डिवाइड बाय 2, तो 46 डिवाइड बाय 2 कितना आ गया, 23 आ गया। तो ऐसी ये ये फर्स्ट ट्रायड है, ये सेकंड ट्रायड है, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, बेरियम। इसमें भी उसने क्या देखा, जो बीच वाला जो है स्ट्रोंशियम, इसका मास बाकी दोनों का अरिथमेटिक मीन है। ऐसी उसने फिर तीसरा ट्रायड बनाया। तो टोटल उसने तीन ट्रायड बनाए और उसने ऑब्जर्व किया कि बीच वाले का मास बाकी दोनों के मास का अरिथमेटिक मीन था। तो क्या उस जमाने में क्या था, साइंटिस्ट को सिर्फ एटॉमिक वेट यानी मास के बारे में नॉलेज थी, एटॉमिक नंबर डिस्कवर नहीं हुआ था, ठीक है। तो इसलिए मैं एटॉमिक मास ही क्राइटेरिया रखूंगा। अब ये अच्छा तो था, लेकिन टोटल ये तीन ही ट्रायड बना पाया। एलिमेंट बहुत सारे डिस्कवर हुए थे, बट बाकियों के लिए ये उसका फिट नहीं हुआ। बाकियों का ना ये मास, अ, अरिथमेटिक मीन आया बीच वाले का, ना जो वो ट्रायड बना रहा था उनकी एलिमेंट की प्रॉपर्टी भी मैच नहीं हो रही थी जो ये ट्रायड में एलिमेंट थे। तो टोटल तीन ही ट्रायड बना पाया, तो इसलिए ये फेल हो गया। अगली कोशिश करी न्यूलैंड ने, इसको बोलते हैं न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। इसलिए इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये म्यूजिकल नोट से कंपेयर करते हैं इसको। जैसे कि ये देखो, सा रे गा मा पा धा नी। तो म्यूजिकल नोट में क्या होता है, सा के बाद अगला नोट आठवें पे रिपीट होता है, सात के बाद, ठीक है। ऐसे इसने बोला कि पहला और आठवें एलिमेंट की प्रॉपर्टी मैच होगी। जिस तरीके से म्यूजिकल नोट्स पहला और आठवां रिपीट होता है, ऐसे इसने बोला कि अगर हम एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के बेसिस पे अरेंज करें इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो पहले की और आठवें की प्रॉपर्टी मैच हो जाएगी, ठीक है। जैसे देखो हाइड्रोजन को अगर मैं फर्स्ट मान लूं, फर्स्ट, तो ये सेकंड, ठीक है, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स और ये सेवेंथ, और फिर फ्लोरीन क्या आ गया, आठवां एलिमेंट आ गया, तो हाइड्रोजन और फ्लोरीन की प्रॉपर्टी मैच होगी। तो ऐसे ही करता गया, ज-, तो जैसे पहला और आठवां आ रहा है, ठीक है, उनको वो एक ही ग्रुप में रखता चला गया जिनकी प्रॉपर्टी मैच हो रही थी, ठीक है। तो ये देखो हाइड्रोजन, उसके नीचे फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर लिथियम, उसके नीचे सोडियम, उसके नीचे पोटेशियम, ठीक है। ऐसी ऐसे ग्रुप बनते चले गए। ये आपको दिख रहा है, ये ग्रुप्स हैं, ये ग्रुप बनते चले गए। लेकिन दिक्कत क्या थी, एलिमेंट बहुत सारे थे, इसका ये जो सारे कामा पा-, पाधानीसा था ये सिर्फ कैल्शियम तक ही चला, कैल्शियम तक। फिर उसके बाद ये फॉलो नहीं हो रहा था। मतलब जैसे क्रोमियम, क्रोमियम की प्रॉपर्टी इस ग्रुप से मैच ही नहीं होती है। टाइटेनियम की प्रॉपर्टी, टाइटेनियम एक मेटल है लेकिन उसको देखो कार्बन और सिलिकॉन के साथ रखा जो कि नॉन मेटल्स होते हैं। तो सबसे बड़ी दिक्कत थी कि न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव सिर्फ कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल था। दूसरी एक और चीज, हमारे न्यूलैंड चाचा बोलते हैं कि कैल्शियम के बाद कोई और एलिमेंट डिस्कवर, सॉरी मतलब 56 एलिमेंट्स ही डिस्कवर होंगे, हुए हैं, उसके बाद कोई और एलिमेंट डिस्कवर नहीं होगा, और हम जानते हैं आज 100 प्लस एलिमेंट्स हैं। तो ये इसका न्यूलैंड फेल हो गया। अब सबसे सक्सेसफुल टेबल आता है मेंडलीव का, मेंडलीव Periodic Table. इन्होंने ही आज का जो हमारा टेबल है वो मेंडलीव के टेबल पे ही अरेंज है। ये इतना सक्सेसफुल क्यों हुआ? मेंडलीव ने एक डिटेल एनालिसिस किया, उसने प्रॉपर एक्सपेरिमेंट्स किए और हर एलिमेंट की प्रॉपर्टी को, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को उसने नोट डाउन किया, ठीक है। उसने भी एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के बेसिस पे ही अरेंज किया था, ठीक है। इसलिए अब मैं, अ, मेंडलीव का जो लॉ है, मेंडलीव पीरियोडिक लॉ, वो क्या बोलता है? The properties of elements are periodic function of their atomic mass. तो वो भी एटॉमिक मास ही उसने रखा था क्राइटेरिया। तो उसने उस, इस, इस लॉ का मतलब है जब एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के बेसिस पे अरेंज किया जाता है किसी टेबल पे, तो उनकी जो प्रॉपर्टीज होती है एलिमेंट्स की, वो थोड़ी देर बाद मैच, उनकी एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी मैच होने लग जाती है, ठीक है। जैसे कि लिथियम, देखो लिथियम, लिथियम के बाद बेरिलियम आया, बोरोन आया, कार्बन आया, नाइट्रोजन आया, ऑक्सीजन, फ्लोरीन आया, और कुछ टाइम के बाद सोडियम आया, तो सोडियम की प्रॉपर्टी लिथियम से मैच हो जाएगी, ठीक है। तो ये increasing order of atomic mass पे उसने अरेंज किया था मेंडलीव ने। तो ये this is a Mendeleev periodic table. Now you can see that Mendeleev की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी कि उसने अपने टेबल में गैप रखे हुए थे। एक तरफ न्यूलैंड ने क्या बोला था कि 56 एलिमेंट के अलावा कोई और डिस्कवर नहीं होगा, ऊपर से मेंडलीव ये बात बोलता है कि एलिमेंट फ्यूचर में डिस्कवर होंगे, इस वक्त वो डिस्कवर नहीं हुए हैं, वो प्रॉपर यहीं पर आएँगे जहाँ उसने गैप रखा हुआ है। ओके, तो उसने गैप रखे तो वो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं था, वो जानता था इस वक्त डिस्कवर नहीं है, और वो उन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज भी पहले से ही बता के चला गया और बाद में उनकी प्रॉपर्टीज वही निकली, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए बोलूं, उसने एका बोरोन नाम दिया एक, जो कि बाद में स्कैंडियम बना।
एक एलिमेंट का उसने नाम दिया एका एल्यूमिनियम, जो बाद में गीलियम बना। ऐसी एका सिलिकॉन, वो बाद में जर्मेनियम बना। ओके, तो ये देखो ये ये एल्यूमिनियम, इसके नीचे एका एल्यूमिनियम, ऐसे सिलिकॉन, उसके नीचे एका सिलिकॉन। तो ये सब एलिमेंट बाद में डिस्कवर हुए, तो ये सबसे बड़ी अचीवमेंट थी, ठीक है। और उसने बोला कि जो एलिमेंट एक ग्रुप में आते हैं, ये ग्रुप, ये देखो one two three four five six seven eight, total eight group है। तो मेंडलीव के टेबल में टोटल एट ग्रुप्स थे, ठीक है। ग्रुप्स क्या होते हैं? ये जो वर्टिकल कॉलम्स दिख रहे हैं ग्रुप्स कहते हैं, और टोटल सिक्स पीरियड थे, ठीक है। सेवन पीरियड भी कह सकते हो, लेकिन एक्चुअली देखा जाए तो सिक्स पीरियड थे। पीरियड मतलब ये जो आपको हॉरिजॉन्टल रोज दिख रही है, ये, ये वन, ये टू, ये थ्री, हॉरिजॉन्टल रोज को पीरियड कहते हैं और वर्टिकल कॉलम्स को ग्रुप्स कहते हैं। तो मेंडलीव के टेबल में आठ ग्रुप थे और छह पीरियड थे, ओके। और मेंडलीव का टेबल सबसे सक्सेसफुल था क्योंकि उसने प्रॉपर एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर अपना टेबल को अरेंज किया था और उसने गैप भी रखे थे। That's why Mendeleev table was a very successful. फिर मेंडलीव के टेबल में कुछ कमियाँ थी, जैसे कि वो आइसोटोप्स की पोजीशन नहीं बता पाया, आइसोटोप्स की पोजीशन, बट ये सब माइनर लिमिटेशंस थी, ठीक है। बस मेन था कि उसका टेबल एटॉमिक मास के बेसिस पर अरेंज हुआ। फिर आप जानते हो जब बाद में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन डिस्कवर हुए तो मेन एलिमेंट की प्रॉपर्टी क्या बन गया, एटॉमिक नंबर, ठीक है। उसके बेसिस पे एक नया टेबल आया, मॉडर्न Periodic Table, जो कि किसने दिया है, हेनरी मोस्ले। ये हेनरी मोस्ले, इन्होंने ही नया हमारा जो आज का टेबल है जो हम पढ़ते हैं वो दिया था। और ये टेबल किस पे अरेंज है, एटॉमिक नंबर के हिसाब से। इसलिए अगर मैं मॉडर्न पीरियोडिक लॉ आपसे पूछा जाए तो वही स्टेटमेंट होगी, the properties of elements are periodic function of the atomic number, ठीक है। मेंडली पीरियोडिक लॉ में क्या था, एटॉमिक मास था, और मॉडर्न पीरियोडिक लॉ जो है मोस्ले का, उसमें एटॉमिक मास को हटा के एटॉमिक नंबर लगा दिया, क्योंकि एटॉमिक ना, याद रखना, एलिमेंट की सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक जो प्रॉपर्टी होती है वो एटॉमिक नंबर होती है, एटॉमिक मास नहीं। पहले एटॉमिक मास होती थी, अब एटॉमिक नंबर होती है, ठीक है। तो ये मॉडर्न पीरियोडिक लॉ और मॉडर्न पीरियोडिक जो टेबल है, आज का जो टेबल, इसमें टोटल अठारह ग्रुप्स है, अठारह ग्रुप्स, ठीक है। एलिमेंट बहुत सारे हैं ना, और टोटल सेवन पीरियड है, सात पीरियड है, मतलब ये जो हॉरिजॉन्टल रोज दिख रहे हैं आपको और ये वर्टिकल कॉलम दिख रही है, अठारह ग्रुप्स है और सात पीरियड है, ये याद रखना है, एग्जाम में पूछते हैं। अब जो एलिमेंट एक ही ग्रुप में होते हैं, एक ग्रुप में, जैसे कि ग्रुप नंबर वन, ठीक है, इनमें इनकी सेम प्रॉपर्टीज क्यों होती है? देखो, why do elements in the same group have similar properties, ठीक है। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इनकी प्रॉपर्टी सेम होगी। ऐसे ग्रुप टू देखो, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, जो एलिमेंट एक ग्रुप में रखे होते हैं उनकी प्रॉपर्टी सेम होती है, ठीक है। इसके पीछे एक रीजन है कि एलिमेंट जो, अगर आप इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, सबको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना आता है। लिथियम एटॉमिक नंबर थ्री, के में दो, एल में one, sodium atomic number eleven, के में दो, एल में आठ, एम में वन, ठीक है। तो आप देख रहे, देख रहे हो लिथियम की लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, सोडियम की लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। तो एक्चुअली क्या होता है, जो एलिमेंट एक ग्रुप में होते हैं उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, लास्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। ओके, तो जो भी एलिमेंट एक ग्रुप में होते हैं उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, इसलिए उनकी प्रॉपर्टी सेम होती है, ये याद रखना है। ओके एवरीवन, सो कोई भी ग्रुप देखोगे आप तो उनकी प्रॉपर्टी सेम होती है उस ग्रुप के एलिमेंट्स की, बिकॉज ऑफ सेम। जैसे ग्रुप टू, ग्रुप टू के सारे एलिमेंट के लास्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, इसलिए उनकी प्रॉपर्टी सेम होगी। तो ये है होता है। This is a modern periodic table, you can see that total अठारह ग्रुप है और सात पीरियड है, आप उसको चेक कर सकते हो। ओके, ग्रुप नंबर वन जो है एवरीवन, ये ग्रुप वन जो दिख रहा है इसमें हाइड्रोजन को छोड़ के ये नॉन मेटल है, ठीक है। बाकी जो भी आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहे हैं सारे, इन सबको एल्कली मेटल्स कहा जाता है। तो ग्रुप वन को आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछेंगे, ग्रुप वन को एल्कली मेटल्स क्यों कहते हैं, ये आप लोग हायर क्लासेस से पढ़ोगे। तो group one alkali metals, group two, group two alkaline earth metals कहा जाता है इनको, अल्कलाइन। इनको याद करने का ट्रिक है, बहुत अच्छा ट्रिक है। ये देखो ग्रुप वन को है ली ना की रब से फरियाद, ये ग्रुप वन, ग्रुप वन के एलिमेंट आपने याद कर लिए, ठीक है। है ली ना की रब से फरियाद, बस इसमें हाइड्रोजन नॉन मेटल है, बाकी सब एल्कली मेटल्स कहलाते हैं। है ली ना की रब से फरियाद। ऐसी ग्रुप टू देखो, ग्रुप टू बेटा मांगे कार स्कूटर बाप। अब बेटा देखो, बेटा जो है वो कार भी मांग रहा है, स्कूटर भी मांग रहा है, बाप क्या करेगा, रुलाए, रेडियम, इंडियन बाप है, रुलाएगा ही ना। तो बेटा मांगे कार स्कूटर, बाप रुलाए, ठीक है। तो ग्रुप टू के एलिमेंट्स हो गए, तो इनको बोलते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स। ओके, ऐसी ये जो ग्रुप सेवनटीन आपको दिख रहा है, ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इनको बोलते हैं हेलोजन्स, हेलोजन्स ग्रुप सेवनटीन को। और जो ग्रुप एटीन दिख रहा है ये लास्ट में, ये नोबल गैसेस फैमिली है। ये वो एलिमेंट्स हैं जो किसी से रिएक्ट नहीं करते, इनको इसलिए उनको बोलते हैं noble gases, inert gases, high helium, neon, argon, krypton, किसी से रिएक्ट नहीं करती। ओके, तो देखो ना कितना इजी हो गया हमारे लिए स्टडी करना। अगर ये टेबल नहीं होता तो हमारे लिए कितना डिफिकल्ट होता। एक एलिमेंट के, एक ग्रुप के एलिमेंट की प्रॉपर्टी सेम होती है, मुझे पता चल गया। तो कोई भी मैंने ग्रुप उठा लिया, इस ग्रुप के सबके लास्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ग्रुप वन के लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होंगे, तो स्टडी करना आसान हो गया ना। अब हायर क्लासेस में अब और डिटेल में पढ़ोगे कि Periodic Table ने कितना हेल्प किया हमारा, ठीक है। तो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जाता है मेंडलीव को। तो this is, this is periodic classification. I hope सबको समझ में आया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद योद्धास।